बर्साइध के मौसम में फ्रेंच्विन की खेती के वारे में जाती हैं जैसे अरका कोमल है और आपका सम्रदी है जया है इन प्रजातियों का आप चैन करेंगे और सिचाय के लिए क्या करेंगे क्योंकि ये बेलवारी सब्जियां इनकी जड़ने थोड़ी गहरी जाती हैं तो कम पानी में भी ये उत्पादन अच्छा देती हैं फिर भी ह हमें आठ से 10 दिन के इंतराल पर इसमें अलका अलका पानी देते रहना होगा ताकि नमी बरकरार बनी रहे अगर नमी अच्छी रहेगी तो हमारा ब्रद्य विकास पौदी का अच्छा होगा जिसे उत्पादन अधिक होगा और किशानों को मुनाफ़ा दिखोगा तो सीचा हिसी पहले से दलानी फसले दलानी पकी एंग्या करते hill कि मृत्रा फ हम प्रेजन बाद देंगे ज्थीन हम दोबागों पेरी निराई पनार गाइब और दूसरा दूसरी निराई है। पीट प्राइड को भी उसी तरह से ant करेंगे जो को बॉड इस्प्ट्रम करते हैं उससे नहीं करना सफीज कर के फैलाओ प्लाब करेंगे उसको फबून से फैलता है उसको बोलता है हम पाउडरी मिल लिए उसकी रोगताम के लिए हम फंजी सैड दबा का प्रियोग करेंगे कोई भी फंजी सैड कारबानेजम है बाविश्टीन है रेड़ोमेल है यह दबा पाउडर फॉर में मिलती है दो ग्राम दबा जो हमें एक पानेजी साब से गोल बनाएंगे उसका च्छिटाव करेंगे तो हमें अच्छा से उसका जो है रोग नेंतरन हो जाएगा अच्छा इतना सब कुछ करने के बाद हम देखेंगे बहुत अच्छे से अगर किसान खेती करते हैं तो इसके जो हरी फलियों की उत्पादन है अच्छी हुई फलियों को हम सुखा लेते हैं सुखाने कवाद बीज बना लेते हैं तो जब बीज बनाएंगे तो दस से पंदे कुंडल बीज की मात्रा उसमें उत्पादन हो जाती है और उस बीज को फिर दुबारा से हम सोधित करके हम अगली साल के लिए रख सकते हैं इ प्रेंच मीन की खेती करेंगे जरूर उनको अधिक मुनाफ़ा होगा और हमारे जार्खन के किसान भाई अच्छे मुनाफ़ा कमाएंगे और अच्छा लाब मिलेगा उनको